नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे maths 24x7 में। हम लोगों ने maths 24x7 इसलिए रखा सर, इतना जोश है हम लोगों में, इतना जुनून है हम लोगों में, क्योंकि जितने दिन से हम maths पढ़ा रहे हैं, मैं देख रहा हूं बच्चे का बेसिक नहीं सही, इस वजह से उसके मैथ अच्छी नहीं। तो हम लोगों ने क्या किया सर, एक कंपेन चला रहे हैं, मतलब अब हर बच्चा मैथ पढ़ेगा, भारत नहीं विदेश के कोने-कोने में बैठे लोग maths पढ़ेंगे। Maths की ABCD हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। हमारे यहाँ एकेडमिक क्लास 6 से 12 तक की क्लासेस हैं, जिसमें maths को हम लोगों ने 0 से टॉप लेवल तक हैंडल किया हुआ, हमारे द्वारा डिजाइन किया आईक्यू लेवल पे क्वेश्चंस है, हमारे द्वारा डिजाइन किया maths फॉर्मूले की बुकलेट है, हमारे द्वारा डिजाइन किया डीपीपीज है, जो प्रैक्टिस में हम लोग देते हैं कि भैया आज एक डीपीपी आपको करना ही करना है। गार्जियन भी देखता खुश होता है कि चलो ठीक वर्क मिला, क्यों काम क्यों नहीं किया, इतना पैसा लगा काम क्यों नहीं किया। तो थोड़ा सा क्या है कि जो तरीका हम लोगों ने चेंज किया, और ये सारा तरीका हम लोगों के तजुर्बे बेस पे है सर। ये तजुर्बे बेस पे हमने जाना कि maths की अगर ABCD नहीं पता तो अच्छा मैथ वो नहीं पढ़ सकता, अगर उसको प्रैक्टिस में नहीं लाओगे तो maths नहीं पढ़ सकता। तो इस, इन सारी चीजों को हम लोगों ने देखते हुए दो सेक्टर स्टार्ट किया, एक एकेडमिक और एक वो बेसिक फाउंडेशन जिससे maths को बेहतर बनाया जा सकता है, किसी कंपटीशन को आसानी से पास कर सकते हो आप। यदि सीधा-सीधा बोले मैथ की ABCD से हम लोग उस कॉन्सेप्ट तक आपको पहुंचा रहे हैं जहां आप सोच भी नहीं सकते। और हाँ, एक बात मैं बता दूं, जितने भी लोग maths पढ़ रहे हैं या पढ़ने जाते हैं और कहते हैं सर ट्रिक समझ में नहीं आई या सर आप ट्रिक से पढ़ाइए, मैं आपको साफ-साफ बता देता हूं कि आपकी ट्रिक तभी काम आती है जब आपको कुछ आता हो मैथ में। क्योंकि सर जिसके पास अथाह पैसा है, छोटा मोटा दिमाग पैसे के मामले में वो लगा देता है, लेकिन जिसके पास कुछ नहीं है वो पैसे के मामले में दिमाग नहीं लगा सकता। ठीक maths की भी कहानी यही है, अगर आपको maths आती है, आपने कुछ क्वेश्चन पूछा वो दिमाग में ऐसे ऐसे करके बता देगा। तो maths का बेसिक सीखो फिर ट्रिक सीखो, क्योंकि बिना बेसिक के आपको ट्रिक काम नहीं करेगा। ठीक है, तो इन सारी चीजों में एक बात तो बताना भूल ही गया कि maths की पढ़ाई हमसे अच्छा के कराई। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए हम आपको दिखा दें वो जो कंटेंट जिस पे मैंने बोला था कि वो 45 चैप्टर्स 45 डेज में हम कंप्लीट करेंगे। सर उसका आगाज है, आज पहला दिन है। Hashtag basic maths, hashtag basic maths. Per day आपको एक एक चैप्टर का कंटेंट मैं पढ़ाऊंगा, फुली कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। हाँ, मैं मानता हूं कि ढेर सारे क्वेश्चंस मैं ना करा पाऊं, लेकिन उनकी जन्म कुंडली तो मैं खोल ही दूंगा, सारे फॉर्मूले डिजाइन करूंगा और मैं आपको दिखा दूंगा सर मैथ का इनिशियल ये था और एंड भी यही था।
नमस्ते। हमारा जो, अ, टॉपिक है, हमने 10 वैरायटी के नंबरों को सेलेक्ट किया हुआ। ये इसलिए जरूरी है सर, जैसे इस धरती पे तमाम वैरायटी के ह्यूमन बीइंग हैं, कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई ऊंच है, कोई नीच है, कोई बहुत पैसा कमाता, कोई कम कमाता है। इन सबसे पूरी धरती टिकी है। अगर सोचिए कोई काम करने वाला नहीं होता तो काम कैसे होता? हर कोई अमीर हो जाता तो छोटा काम कौन करता? तो सर जैसे सब लोगों का इंपॉर्टेंस है, उन सब की वजह से इकोसिस्टम चल रहा धरती का, ठीक उसी प्रकार से अगर नंबर नहीं होते तो मुझे लगता है कि maths पैदा नहीं होता। अगर maths पढ़ना है तो इन लोगों को तो जानना सीखो, इनको तो जानो साहब। आइए एक बार फिर से हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, वंदन करते हैं। अयोध्या में आपका स्वागत है। और हाँ, मैंने बताया नहीं ना, अगस्त, 1 अगस्त से हम लोग ऑफलाइन भी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं इस हैशटैग Basic Maths 45 days 45 chapter sir, guarantee खत्म करूंगा। आइए मैं आपको ले चलता हूं अपने सिस्टम पर। ठीक है सर, आइए। मैंने बताया था नेचुरल नंबर, क्या बताया था? Natural number, natural number. Sir हमें लगता है कि यही हम लोग स्टार्टिंग में पढ़ते हैं। नेचुरल नंबर कहां से स्टार्ट होता है भैया? स्टार्ट होता है 1 2 3 4, और जहां तक मन कहे लिख लो आप। दूसरा whole number, whole number, whole number start होता है 0 से, 0 1 2 3 4, और आपका जहां तक कलेजा कहे लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आपने देखा, आपने देखा हाई 0 से स्टार्ट हो रहा है, हाई 1 से स्टार्ट हो रहा है, तो मुझे लगता है कि जो नेचुरल नंबर है ना, होल नंबर का बेटा है। पूछे क्यों? अरे बेटा जो होगा बाप से छोटा ना होगा, तो ये होल नंबर जो है, जो 0 से स्टार्ट हो रहा है, उसमें नेचुरल है। यानी हम ये बोलें अगर गवई भाषा में कि all the numbers, all the natural numbers are whole number, तो सही है, सही है, सही, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर कोई बोले all the whole numbers are natural number, तो काका एक बात बताओ, 0 कहाँ गया, है ना? तो थोड़ा सा ध्यान से, ये दो नंबर आपने देखा कौन कौन से हो गए, नेचुरल हो गए, होल नंबर। अब जरा एक चीज और, इवन नंबर की बात कर लो, इवन नंबर की बात कर लो, इवन नंबर कौन सा होता है? इवन नंबर बबुआ वो होता है जो दो के पहाड़े में आता है, यानी दो करने दो, दो दूना चार, दो तिया छः, दो चौका आठ, ये यानी टू आना टू है ना, टू टू आ फोर, ये, ये दो है, चार है, छः है, आठ है। अब आपका मन जहां तक लिखना चाहो लिख लो। तो आपने देखा ये तीन हो गया। अब जरा सा हम लोग इसी को इरेज कर दें क्या? नहीं, यहां लिख लेते हैं। ये ऑड नंबर बबुआ, ऑड नंबर। अरे जब आप linear equation into one variable पढ़ोगे ना, सब, सब इसके सबकी जरूरत पड़ेगी। ऐसे बोलता है three consecutive odd number, the sum of three consecutive odd number is फलाने, then what are the number, है ना। तो ये देखो ऑड नंबर स्टार्ट होता है वन थ्री फाइव सेवन, यानी मतलब हम तो ये हमको हंसी भी बहुत लगती है, इवन नंबर का जस्ट उल्टा। वो कहता तुम भैया पूर्व चलोगे तो हम पश्चिम चलेंगे, तुम उत्तर चलोगे तो हम दक्षिण चलेंगे, मतलब हमारा तुम्हारा रिश्ता कभी बना नहीं, जैसे पटीदार कभी बनता नहीं है। तो ये ऑड नंबर हो गया, हमने चार पढ़ा ना। अच्छा इसको मैं पूरा मिटा देता हूं। अच्छा चार हो गया। अब अपने पास जरा प्राइम नंबर, अब आप बबुआ जरा समझो ये प्राइम नंबर क्यों पढ़ें, अभी बताता हूं। कभी आप भिन्न का क्वेश्चन लगाए हो? जब भिन्न का क्वेश्चन यानी फ्रैक्शन जब आप पढ़ते हो जिसमें एलसीएम लेना पड़ता है, तब बिना इन लोगों के नहीं होता। अगर, आ, आप एलसीएम लेना जानते होंगे तो आपको आता होगा, नहीं जानते तो हम तो पढ़ाएंगे ही। प्राइम नंबर्स वो नंबर होता है, प्राइम नंबर वो नंबर होता है हैविंग, यहां लिख दीजिए having only two factor, two factor. आप हमको प्राइम नंबर है समझिए, पूछा का है, एक तो हम अपने आप को जानते हैं <laughs> या तो आप लोग मुझे जानते हो, मतलब दो लोगों के अलावा मुझे कोई नहीं जानता, तो मैं एक टाइप का प्राइम नंबर हूं। एग्जाम्पल इसका ध्यान, ध्यान से देखना, दो है, कौन जानता है? दो जानता है, दो, दो के टेबल में आता है। अच्छा और कौन जानता है? अरे दो को एक जानता ना, एक के पहाड़ा में आता तो है दो, तीन तीन को जानता है और एक तीन को जानता है, मतलब जिसके दो फैक्टर हों वो प्राइम नंबर होता है। तो ऐसे जरा इन पे विचार करिए, इन पे विचार करिए, है क्या? नहीं है। पूछे का है, दुई तिया छः, तीन दुना छः, छः करने में छः, दो से ज्यादा हो गए, इसको कटो, इसको काटे, ये बीच में कहाँ आ गया? ठीक है देखो दो तीन पाँच, ये कहाँ हो रहा है, सात नौ है क्या? अरे नौ नहीं है भैया, देखो तीन तरीका नौ, नौ है करने में नौ, और एक नवा नौ तो नौ नहीं है, दस नहीं है, ग्यारह तेरह। अब इतने समझदार हो, वैसे जब भी एलसीएम एलसीएम लेना पड़ेगा दो तीन पाँच सात में काम चल जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान ना हो। ये प्राइम नंबर हो गया। आप जरा कंपोजिट नंबर देख लीजिए, क्या है कंपोजिट। देखो भैया कंपोजिट एक टाइप का देखा जाए इसी का उल्टा है। काहे ये कह रहा था कि हमरे पास सिर्फ दो फैक्टर होता है। क्या फैक्टर होता है? हमारे पास सिर्फ दो फैक्टर होता है। और ये कह रहा है भैया देखो हमारे पास दो तो होता है, उससे ज्यादा भी होता है, मतलब हमारे पास उससे ज्यादा भी होता है। कैसे? यहां हम लोग एक हेडिंग डाल दें, मोर देन टू फैक्टर। क्या है? More than two factor, more than two factor मतलब ये इसके पास, इसका अगर गुणनखंड करें तो इसके पास दो से ज्यादा होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं चार ले लूं, अब आप चार को देखिए, वन जानता है कि नहीं जानता, दो जानता है कि नहीं जानता, चार जान, ये जानता जानता जो मैं बोल रहा हूं ना, इसका मतलब सिर्फ ये है कि एक के पहाड़ा में चार आता कि नहीं, दो के पहाड़े में चार आता कि नहीं, चार के पहाड़े में चार आता कि नहीं। तो सर देखो अभी आठ ले लो आप, कई लोग जानते हैं, दो से तो जदवे जानते हैं, छह ले लो, दो से तो जदवे जानते हैं, समझ में आ रहा है ना। तो ये प्राइम नंबर, कंपोजिट नंबर, समझ में आ रहा है बाबू? जरा आगे हटाए अब इसको। चलिए अब जरा ट्विन प्राइम देखिए, क्या देखिए? Twin prime, twin, twin prime और एक को प्राइम। क्या देखिए? को प्राइम, को प्राइम। देखिए ट्विन प्राइम और को प्राइम। देखो ट्विन प्राइम ऐसा नंबर होता है ना कि वो, वो प्राइमे होते हैं, वो प्राइमे होते हैं, लेकिन उन दोनों के बीच की गैपिंग दो होती है। उन दोनों के बीच की गैपिंग क्या होती है? दो होती है। जरा ध्यान से देखिए, जैसे मान लीजिए अपने यहां मिला तीन, इसके बाद पांच मिला, तो ये ट्विन प्राइम है। क्या है? ट्विन प्राइम है। अच्छा जरा पांच और सात देखिए, ये ट्विन प्राइम है। क्या है? ये ट्विन प्राइम है। अच्छा जरा और देख लीजिए, ग्यारह तेरह। अब देखिए आपके पास ज्यादा टाइम हो तो इसको ढूंढिए, ऐसे ढेर सारे आपको नंबर मिल जाएंगे। अच्छा को प्राइम, को प्राइम का मतलब होता है कि वो दोनों नंबर वा रहेंगे तो अच्छा नंबर, रहेंगे तो अच्छा नंबर, लेकिन बबुआ वो लोगों में वही रिश्ता होता है। जैसे प्राइम की कहानी हो जाती है, आपने सुना होगा कि स्थिति ठीक होते हुए भी भगवान ने नसीब में नहीं दिया। कभी कभी होता है इंसान जिंदगी भर कमाता है, परेशानी उठाता, जब उसकी सही स्थिति आती तो ढेर सारी बीमारी हो जाती है। तो बहुत सी चीजें हैं जो मैं बकना नहीं चाहता। ये को प्राइम को समझिए, जरा दो नंबर लीजिए, एक आठ ले लीजिए और एक स-, अ, मतलब 15 ले लीजिए। देखिए 8 और 15 दोनों प्राइम नहीं है ना, नहीं है ना। जरा इनको देखिए, इनको 2 जानता है, इनको 4 जानता है, इनको 8 जानता है, इनको 3 जानता है, इनको 5 जानता है, इनको 15 जानता ही है, और आप जनवे करते हैं। आप बताइए 8 और 15 हम को प्राइम इसलिए बोलेंगे क्योंकि इनके यहाँ 2 4 8 फैक्टर, इनके यहाँ 3 5 15 फैक्टर है। ये है तो प्राइम नहीं, देख लीजिए ये दोनों प्राइम नंबर नहीं है, कसम खा के बता रहा हूं, लेकिन ये को प्राइम है क्योंकि इन दोनों में दूर दूर का रिश्ता नहीं है। 2 की टेबल में वो नहीं आता, 3 की टेबल में ये नहीं आता, 5 की टेबल में ये नहीं आता तो 4 की टेबल में ये नहीं आता, 15 की टेबल में ये नहीं आता तो 8 की टेबल में ये नहीं आते। तो ये हमारा हो गया ट्विन प्राइम और को प्राइम। चलिए आगे जरा आप रेशनल की बात करिए। सर कभी-कभी तो मुझे लगता है कि जो रेशनल नंबर हम पढ़ते हैं भिन्न का दूसरा रूप है ये। हमने फ्रैक्शन पढ़ा सिंपली, उसमें आप जानते होंगे कुछ ऊपर होता है कुछ नीचे होता है, और ठीक कहानी इनकी भी है। तो जरा ध्यान से देखिए, रेशनल जैसे वन बाई टू लिखा ये रेशनल है, माइनस वन बाई टू लिखा ये रेशनल है, थ्री बाई फोर लिखा ये रेशनल है। तो इनकी कहानी क्या है, ये कहता है कि कोई भी rational number P by Q के फॉर्म में हो, लेकिन निचवा जो डिनोमिनेटर है भगवान उसको जीरो ना करे। तो एक, एक मेरे बात, मेरे पास एक क्वेश्चन आ गया, क्या जीरो रेशनल है? क्या जीरो रेशनल है? तो साहब देखो, मैंने बताया था, अ, बहरहाल मैं और बच्चों को बता चुका हूं, इसमें तो मैं अभी आप ही को बता रहा हूं कि जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, तो जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। अरे ये क्या बन गया? तो ये जीरो बाई वन मैंने लिखा, आप बताइए जीरो अकेला था, अपॉन वन मैंने लगा दिया, तो ये क्या बन गया? ये बन गया इस टाइम रेशनल नंबर। क्या बन गया? रेशनल नंबर, मतलब जीरो रेशनल है, ठीक है। अच्छा, तो थोड़ा सा और भी बता दें, इरेशनल, इरेशनल, इरेशनल नंबर, बबुआ सही सही बताएं तो थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, इरेशनल में ही आता है। इसके फीचर्स जैसे खानदान में या घर में कोई एक अलग निकल जाता है नेचर का, कुछ ऐसा ही है। जरा ध्यान से देखिए, आप जानते होंगे अभी मैंने बताया कि अगर फ्रैक्शन है तो उसको आप डेसिमल में तो कर ही सकते हो। जरा ध्यान से देखिए, मैंने लिखा 0.2, ये मेरा क्वेश्चन है, क्या था ये 0.2। अगला क्वेश्चन है, मैंने लिखा 0.33। अच्छा, अगला क्वेश्चन है Zero point three four three four three four, मतलब ये सभी रेशनल हैं। ध्यान से देख लीजिए क्या है, सभी रेशनल है, क्योंकि रेशनल एक डिजिट पे भी कट सकता है, टू डिजिट पे भी कट सकता है, और रिपीटेशन टू टू डिजिट का हो सकता है। लेकिन एक निकम्मा डिजिट निकल गया था, जैसे one two nine three four nine six seven six nine three four one two six nine स्वाहा। मतलब क्या बताए, अब आप चाहो तो अपने पसंद का नंबर ले लो, हम आपको रोक थोड़ी रहे हैं। ये देखो यही नंबरवा है भैया ना, इसी को आप इसी के खानदान में यानी रसनल के खानदान में एक कुलायक पैदा हो गया था जिसको इरेशनल बोला जाता है। और इरेशनल सीधा सीधा तो गवई भाषा में बताएं तो रूट, मतलब बोले तो रूट, जैसे root two, root three, root five, यही इरेशनल है। मतलब जिनमें रूट लग गया वो इरेशनल है। बाकी तो आपको पता था कि रेशनल में हम लोगों ने फ्रैक्शन पढ़ा, भिन्न पढ़ा, हमें लगता है कि उसी में प्लस माइनस इधर उधर लगा दो ना तो सारे भिन्न में हमको रेशनल ही नजर आते हैं। अच्छा, ये चीज़ खत्म, कितना नंबर हो गया? हमने आपको नेचुरल पढ़ा दिया, होल पढ़ा दिया, इवन ऑड पढ़ा दिया, prime number, composite number, twin prime, co prime, rational. अरे सर दस नंबर तो हो गए। अब एक छोटी सी बात, कॉन्जिक्यूटिव नंबर क्या होता है? कॉन्जिक्यूटिव, कॉन्जिक्यूटिव नंबर, सर बबुआ कॉन्जिक्यूटिव नंबर वो होता है जिसको लगातार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लगातार, लगातार यानी लगातार। अच्छा, अगर बोरियत ना महसूस हो रही हो तो एक छोटी मोटी बात और बता दें। Number System आखिर में क्यों पढ़े? मैंने बोला क्योंकि नंबरों को जानना बहुत जरूरी है। सर कई कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें कुछ प्रॉपर्टीज लग जाती है। जरा देखिए ट्रिक, ट्रिक देखिए, मैंने लिखा यहां पच्चीस, मैंने लिखा यहां सात, मैंने लिखा यहां चार। ये नंबरों का गेम है सर। इसको रीअरेंज करके पच्चीस इंटू चार करिए इंटू सात करिए तो अभी पच्चीस चौका हो जाएगा सौ, गुणे हो जाएगा सात, आंसर आ जाएगा सात सौ। इसको बोलते हैं रीअरेंज, यानी पाँच सौ का छुट्टा कराया तो जैसे बड़ी नोट सबसे नीचे, फिर उसके ऊपर, फिर इसके ऊपर, थोड़ा रखने में अच्छा लगता है, नहीं उल्टा सीधा मतलब पकड़ के रख लोगे कहीं वो अच्छा नहीं लगेगा। तो नंबर में ये बताया जाता है कि आखिर में नंबरों का रीअरेंज करना क्यों जरूरी है और क्यों बड़े से बड़े क्वेश्चन को हम लोग Number System की हेल्प से, उनकी प्रॉपर्टी के हेल्प से बहुत चुटकी में कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन और दिखा दें। आपको कोई कहा कि जरा भैया तीन सौ चौहत्तर गुणे चार सौ कर दीजिए और प्लस छह सौ इंटू तीन सौ चौहत्तर कर दीजिए।
अब आप लगे कैलकुलेट करने, तीन सौ चौहत्तर गुणे ऐसे, तीन सौ चौहत्तर गुणे ऐसा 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 ऐसा, ये जितना भी आप कुकर्म करोगे उसमें टाइम लगेगा। और ज़रा थोड़ा सा भी दिमाग लगाओ, तीन सौ चौहत्तर इनके खानदान में, तीन सौ चौहत्तर इनके खानदान में, तो तीन सौ चौहत्तर को हमने लिया कॉमन, हमने लिखा इनके खानदान में बचा था चार सौ, इनके खानदान में बचा था छः सौ। अब बताइए तीन सात चार गुणे एक हजार, और भैया इसका मल्टीप्लाई बहुत इजी होता है, नंगा नंबर लिख लो और जितना जीरो है लगा दीजिए। ये है प्रॉपर्टी, इसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। तो सर अब क्या बात है, बहुत मजा आता है Number System पढ़े। जरा एक क्वेश्चन और देखिए, अगर लिखा हुआ बीस प्लस तीस प्लस चालीस, तो आप इनको रीअरेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई किसी का क्या बोलते उल्टा सीधा मैं बोल देता हूँ इसलिए थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा। अरे यहाँ किसी के बाप का राज नहीं है, आप जहां चाहो वो लिखो, इनको पलट के रखो, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच सौ का छुट्टा कराओ, सौ यहाँ रखो, सौ यहाँ रखो, सौ, सौ पिछवाड़े रखो, कुछ भी करो माई बाप, पाँच सौ पाँच सौ रहेगा। आप नंबरों का रीअरेंज कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। तो ये कितना होगा, तीस बीस पचास चालीस नब्बे। एक छोटी सी बात और ये लास्ट बात होगी हमारी। देखिए रीअरेंज क्यों जरूरी है, रीअरेंज क्यों जरूरी है, रीअरेंज, रीअरेंज क्यों जरूरी है सर? वो बहुत आसान हो जाता है, मल्टीप्लाई डिवाइड एडिशन सब्ट्रैक्शन। जैसे मान लीजिए यहाँ सात सौ तीस है, यहाँ छः सौ नब्बे है, यहाँ दो सौ कितना सत्तर है, यहाँ तीन सौ दस है, मान लीजिए ये नंबर है। अब आप पहले ऐसे करो, इसके नीचे इसको रखो, फिर इसके नीचे इसको रखो, फिर इसके नीचे इसको रखो, फिर जोड़ लो। तो मैं कहूँगा आपसे ध्यान से, सात सौ तीस प्लस दो सौ सत्तर एक साथ करा दीजिए, छः सौ नब्बे प्लस तीन सौ दस एक साथ करा दीजिए। आप जरा देखिए, सत्तर तीस सौ सात दो नौ एक हज़ार ये हो गया और एक हज़ार वो हो गया, आंसर आ गया आपका दो हज़ार। ऐसे सर बहुत सी चीज़ें हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा, नहीं क्या क्या मैं नहीं पढ़ा डालता। अगर अच्छा लगा होगा आपको कि सर अच्छा पढ़ा रहे हो, आप वीडियो कितना भी बड़ा बनाओ, तो मैं जन्म कुंडली इनका और तगड़ा खोलूंगा। धन्यवाद।